आप लिटरेली पानी के ऊपर तहर नहीं रहे हो उड़ रहे हो पूरे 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 पाणी के अंदर है पूरे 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 पाणी के अंदर है पूरे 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 पाणी के अंदर यह देख रहे हो तो बिल्कुली बूर्ट हम तो पत्थर के ऊपर सी गए है तो और बाई और नीचे से देखने को तियार हो गया है तो हेलो गाइज और वेल्कम टु दा न्यू व्लोग और इस नए व्लोग के शुरुआत हम कहा कर रहे हैं हम कर रहे हैं केंपिंग साइट से जो बढ़ती है डाउकी से सिर्फ और सिर्फ पांस साथ किलोमेटर दूर और डाउकी से जो यहां का पूरा और बहुत ही ज्यादा चेंज है हैं मैं दिखाता हूं आपको यह देखो मेरे पीछे वहां रात में हमने एप्लीन हराउडव करें में अभी हम जा रहे हैं भूटिंग करने इस यहां कर ली ते बार को इकमर्ण को कर ल कि शबा कर लो इतियू कर आि वहां पर देख इना क्यों हिस फ्लोर है तो नदी या बोटिंग कर लेते हैं और उसके बाद निकलते हैं जो है कि आज कहां जारे हैं क्रंग्सूरी फोल्स पर उसके बाद शीलोंग निकलेंगे वापस क्योंकि अपनी परसो की फ्लाइट है यहां पर और आज जो मोसम है ना सुपह तो बारीश हो रही थी बड़ थोड़ी बा करें या वो करें बोटिंग करें अमने डाना है शॉप हो फिर होcolored के अपो दोने पहले यह भाई है जिन्होंने हमें कैम बगएरा दिलवाया है यह इन्होंने अच्छे रेट्स पर कैम करवा जिए खाना वाना ही बहुत बढ़िया करवाया हमने दिये थे रात में 2000 रुपे दिये थे जिसमें स्टे बिंक्लूड़ीट था खाना भी इंक्लूड़ीट था और अब भाया करवारें बोटिंग के करें बोटी में तरफ से कॉम्पलीमेंट्री है यह विए बहुत अच्छी थी बहँते खाना थे खाना तो मुंदे चिकन कहा से ली गए थे इसी कंटीं से था वह बख बड़ी था जिकन बड़िया बढ़ा पोजे अब हम क्या बोटिंग क कितनी की दूर करा Oreo इनुंगा यहां पर एक घंता टाइम लग जएगा जाएक जाएभा फे बॉटिंग में ठीक है're तो आप मुझे करादो क्या नामने बॉटिंग खूत इंचनग करा दू यहां पर कितना फ्लोर दिखता है वैसे आज तो पानी लिखी रहा है पर बारीश होगे तो शायद थोड़ा सा दुनला हो जाए तो भाई खड़े हैं वहां पर वहां में मिले दे कल रात में तो वह हैं साउथ से ट्रैवल कर रहे हैं केरला के है वो तो अनों अभी मुझे बत अभी में दे लेके जा सकते हैं हाफ प्राइज दो अब तो मजा नहीं आता ना फिर ट्रांस्पेरिंट लग रहा है बहीं बिल्कुल यह देखो मेरे पीशे नजारा मैं नैना और यह भाई भी जा रहे हैं तो यह जगे ट्रोप होंगे और व्यू देखो यार तो आभी दे यहां पर फरहें कि भाई यहां पर पानी तना ट्रांस्पेरिंट आई कि बिल्कुल यह देख सकते हो यहां जहां बहुत बहुत गहरा है लगबग 20-25 उप्राइज पाक यहां पर गहरा होगा तो तो यह पर आजाता एकदम यह नीचे पान पथर दे कितना क्लियर दिख रह तो अब एक क्लेफ तो बिलकुल कलियर दिखता बिलकुली क्लियर नीचे तक भी और यह तो ब्रेथ ट्रेकिंग हैं जी पहती क assisting इसमें अगर जैसे कयाख लेके आए और गलत चला दी तो पत्थर से टक्रा जाएगी वह तो नहीं टक्राती है उधर से यह देखो यार यहां पर अब काफी गहरी आई इसमें मचली भी होंगी काफी पता चल देगा भी कैसे जगर दीए दू है और यह आइफोन वाले भाई इनके शौफ खतब नहीं होते कि अभी पता चल जाएगा हाहा है ऐसा सही पत्तर होगा जुल लगा होगा कभी टैटैनिक में जाके देख रहें नीचे पानी के पूरे ऐसे खड़े हैं जैसे जॉइंट होते हैं ना बिलकुल बड़े बड़े एकदम और उसके ओपर से भोस तो बोटिंग में जूँन जुलाइ ऑगस्त पर हो जाता है बिल्कुल बंद क्योंकि पानी हो जाता है वहां वहां तक फूरा बोटिंग मन और ये भाई फिशिंग करने ना यह बाई कर रहें फिशिंगर यारी है कुंज इनी टेकनी तो यह शिंग की दूंड रहा हैं यह देख सकते हैं, आपर ट्रांस्पेनट यह भी बढ़िया है, यह देख लो कि जा लें फसी की नहीं फसी है, भाई वो देखो, बिल्कुल फोकस करके, यह आई की नहीं आई बोट पानी, अकेली है हाँ, हाँ, वाँ यह देखो, पानी के इंदर पाणी यह पाहड़ है, पुरे पानी के नंदर पहाड है, यह देख रहा न, एक दम अर वाँ, उग्या देखो, जो मचली वाल च यह देख लेए, वाँ बिल्कुल बाई ट्रांस्पिरेंट ट्रांस्पिरिंट क्रिस्टल क्लिया है पत्थर के ईपर से कहय है, ताकरा भी गई है सब्सक्राप्लाही है। फिशिंग नेट्स, जाल गती तुर और इपार से इंपे जालए है फिशिंग जालो हैं और नेअ से एक भी नाद भी आवरे है मैं लुट जाधा युनिक चीज देखी है। तहर नी हदे हैं। और अभी हम आये हैं इस पर आये ना वाटर फोल भी है उसको देखते और मैं अभी आपको अंदर से दिखाऊंगा अंदर से मतला हम अपना कैमरा डालेंगे अंदर पानी के अंदर दिखाएंगे भाई कैसा नजारा पानी के अंदर से आता है तो अभी जैसे कोई बड़ी ज्यादा ट्रांस्पिरेंट होता आप बोल रहों कि सिदा क्या ट्रांस इससे भी ज़्यादा उसमें तो ऐसा लगता कि पानी है ने मोग उपर तहर रहे अभी हमें ऐसा लग रहा है कैमरा पका मैं बता रहा हूं जो हम देख रहे हैं उसको पिल्कुल इस्टिफाइन करवा आप जो देखनें वाग तो बहुत ही जादा आउट ऑफ दा बोक्स आउट ऑफ वर्ल्ड चीज़ें वाउ इसके लिए तयार रहे ना ओए और भाई बहुत ही अमेजिंग बहुत ही जादा अमेजिंग यह देख रहे हो कहां से जबना रहा है पहुत ही जाएंग वह यह यह देखो पासम से आई यह एक ऐसा व्यू है जो शायद आदमी कभी जिंदीगी में भूल पाए तो कि है अच्वकुब तो यह स्नोकली की थी स्कूब डाइबिंग की थी बट वहां पर ना जब पानी कंदर के तो बहुत जादा ढर लगे तो इसका रीजन यह था और अब्हूंप वह त्क पानी ना प्र्वा था ब्हूं पानी नहीं था लग्र करेंगे बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस होगा उसका रीजन यह जा पानी के अंदर भी बहुत दूर दूर तक आराम से देख पाएंगे जब इतनी दूर से इतना गहरें 20-25 फूट में भी आराम से देख पा रहे हैं वह देख प्थर पूरे पूरे यू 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 दिख पानी के अंदर का एक्सपीरियंस थारा बिल्कुल ट्रांस्पेरेंश बड़ी बड़ी मचली भी होंगी ना बईया यहां पर बड़ी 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 40-50 kg मचली पकड़ते हो आप लोग पकड़ी कभी वाँ चो ऑलीस पचास किलो की मचली बड़ी यहां की जो मचली होंगी यहां मीठे पानी वाली होंगी याद मुझे भी दिख जाए ना एक मचली तो मजा आ जाए बड़ी सी कोई तहरती वही इतनी बड़ी मैं देखता उसकी हंट करता हूँ कई मिल जाए तो वैसी वैट जाओ तो आगे बिल्कुल जाए वो भीया बैठे हुए है ना उल्टा लटक के वहां से आयम जो पूल है ना पूल आपको तिक रहो उससे भी बहुत आगे से आयम हापे यह देख रहे हो कितनी बड़ी मचली यह बहुत आपर 60-60 किलो की मचली रहती है लग रहा है जैसे शीशे के ऊपर हम तहरे है भाई ना विमारी एक फोट लिए हो फटरनाथ ऐसा लग रहा है कि जैसे बोट दी नीचे परच्छाई भी आ रही है और हम बैटे मलब जैसे आद देखते हो ड़की वगरा डालते तो ऐसा लग पिला कूद गया देख देख रही है दू अधे उसको कितना प्यार है देख उसके फास जा रहा है उसके पास ही जा रहा है कैसे इसको स्विमिंग आती है इनको देवो बोट लेके जा रहा है ना एहा औरे देखियो यार ने ना कितना प्यार है भाई गाइस देख रहे हो आप मलब वह काली बोट वाला है उसके पीछे रहता हूं मेशा वह भागया बोट लेके तो यहां से कुदी-कुदी मार गया प बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस रहा मैं ते बोलूगा अगर मैं कभी महगार लेकर वापिस आउँगा तो स्नो पर डंग के लिए यहांगा सबसे मेन जो मेरा प्राइटी पर रहेगा डिसकी वैसे मैं वापिस आउँगा वो स्नो पर डंग ही रहेगा वहाँ पर हमारा क पर चीज का डगने की चोरी बोरी का कोई डर कोई सीन ही नी है यह अपर और नीचे से देखने को तियार हो गया है जो कैसा लगा आपको एब लोग कैसा लगा है बोर्टिंग का एक्सपीरियंस स्नो पर डंग में जो कि डूखी से सिर्फ पांट साथ किलो मेटर दूर है वह होती वनोफा काइट एक्सपीरियंस मुझे लगता कि यह बहुत ज्यादा लोग अपनी जिंदगी में इस तरह की बोटिंग इंडिया में कर सकते हैं जहां पर ऐसा आपको व्यू देखने को मिले ऐसा आपको एक्सपीरियंस देखने को मिले और मेरे पीछे यार व्यू देखो अपनी जाओ शुबात यह होते इससे मेहतर कुछी निए वहां भर सुबह की शुबात पीकी है यह तो बैस यह वह शैतान था जो पानी में बीडियो में दिखाया था पानी में कूडिया भाई इसके प्यार गरता होगा कोई है जिसको अब जिसके पीछे पीछे रहता एक निए बाब यह मेरा बच्चा को चिए तो यह भाग रहना खाय तक होगे जैसी कायागलऑ उसके बीछे घो जए बाइटी में बाबनी उक्ना म्ना कूड ग या थे ठीक कहना था करना दरे अभी माईलॉंग विलेज में सिर्फ में पच्छे सो और पे रूम लिया तो इस सब सब बहुत ही जादा बढ़िया और मैंने आपको भार का व्यू दिखाई दिया और कैसा लगा आपको एव लोग कमेंट करके जरूर बतना मैं में लोगा आपको ने ने टेक केर थैंक्यू बाइया